आज के इस वीडियो में हम ब्रेकिंग सिस्टम के ऊपर सारे सवाल जवाब लेंगे और काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल जवाब हैं। अगर आप यहाँ पे C&W स्टाफ हैं, जेई की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप यहाँ पे टेक्नीशियन की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये सारे सवाल जवाब आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ब्रेक कैलिपर माउंटिंग बोल्ट का टार्क मूल्य कितना होता है? पहला सवाल हम अगर लेते हैं तो ब्रेक कैलिपर माउंटिंग बोल्ट का टार्क मूल्य क्या होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको इनमें से कोई भी आंसर पता है तो कमेंट में जरूर बताइएगा। यहाँ पे इसका राइट आंसर रखा एक सौ सत्तर एम एम। तो ये काफी इंपॉर्टेंट सवाल जवाब है। दूसरा सवाल ले लेते हैं हम, LHB डिब्बों पर इस्तेमाल ब्रेक सिस्टम का सिद्धांत क्या है, यानी किस प्रिंसिपल पे, किस सिद्धांत पे LHB डिब्बों का ब्रेकिंग सिस्टम काम करता है। चार ऑप्शन यहाँ भी है, एकल पाइप यानी single pipe air brake system, double pipe यानी ट्विन पाइप एयर ब्रेक सिस्टम और चौथा है डिस्क एयर ब्रेक सिस्टम के साथ ट्विन पाइप यानी डबल पाइप। चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ग, डिस्क एयर ब्रेक सिस्टम के साथ डबल पाइप, यानी कि LHB में जो ब्रेकिंग सिस्टम है उसमें डिस्क ब्रेक का इस्तेमाल किया जाता है ट्विन पाइप के साथ। तो अगला सवाल देख लेते हैं, एआर टैंक की क्षमता क्या होती है? एआर टैंक की क्षमता कितनी होती है? और इसका राइट आंसर है क, 200 लीटर। एआर टैंक की क्षमता 200 लीटर होती है। अगला सवाल, 125 लीटर एआर टैंक का इस्तेमाल कहाँ होता है? 125 लीटर एआर टैंक का इस्तेमाल कहाँ होता है? और इसका राइट आंसर है ब्रेकिंग उद्देश्य के लिए। 125 लीटर एआर टैंक का इस्तेमाल जो होता है LHB कोच के अंदर ब्रेकिंग उद्देश्य के लिए यानी ब्रेक लगाने के लिए किया जाता है। 75 लीटर एआर टैंक यानी जो 75 लीटर एआर टैंक होता है उसका इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? तो देखिए 75 लीटर टैंक का इस्तेमाल यहाँ पे राइट आंसर का है शौचालय उद्देश्य के लिए। ये जो पूरी पीडीएफ है इसे मैंने नहीं बनाया, ये रेलवे बोर्ड का पीडीएफ है और ये यहाँ पे मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ ताकि यहाँ पे बाकी लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। अगर आपको ये पूरा पीडीएफ चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो को सीरीज को खत्म करने के बाद ये पीडीएफ मैं आप लोगों को दे दूंगा जिसमें आपको हजारों सवाल मिल जाएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, छठा नंबर सवाल, सीआर टैंक की क्षमता कितनी होती है? सीआर टैंक की क्षमता कितनी होती है? चार ऑप्शन है, 5.0 लीटर, 6 लीटर, 9 लीटर, 8 लीटर। और यहाँ पे इसका राइट आंसर है ख, यानी कि 6 लीटर। आप लोगों में से कितने लोगों को इन सवालों के जवाब पता है कमेंट करके जरूर बताना, ताकि मुझे भी पता चले कि कितने लोगों को किस लेवल तक की जानकारी है। सवाल नंबर सात लेते हैं, मुख्य बीपी और एफपी पाइप के बोर का आकार कितना होता है? काफी इंपॉर्टेंट सवाल है। जो हमारे जो ट्रेन पाइप, जिसको बीपी को हम ट्रेन पाइप भी कई बार कह देते हैं, तो ट्विन पाइप में बीपी और एफपी यानी कि ब्रेक पाइप और फीड पाइप दोनों होते हैं, तो इनके बोर का आकार कितना है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। यहाँ भी चार ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, 45 मिलीमीटर बोर, 25 मिलीमीटर बोर, 20 मिलीमीटर बोर और यहाँ पे 18 मिलीमीटर बोर। तो मुख्य बीपी और एफपी पाइप का जो बोर आकार होता है वो इसका राइट आंसर है ख, यानी 25 मिलीमीटर का बोर। आठ नंबर सवाल लेते हैं, बीसी लाइन ब्रांच पाइप का व्यास कितना होता है? यानी कि जो ब्रेक सिलेंडर, बीसी का मतलब यहाँ पे ब्रेक सिलेंडर, ब्रेक सिलेंडर के जो ब्रांच पाइप लाइन होता है उसका व्यास, उसका डायमीटर कितना होता है। यहाँ भी चार ऑप्शन आपको मिलेंगे, 25 मिलीमीटर, 20 मिलीमीटर, 18 मिलीमीटर और यहाँ पे 16 मिलीमीटर और इसका राइट आंसर है ग यानी 18 millimetre. BC line branch pipe का व्यास 18 मिलीमीटर होता है। अगला सवाल देख लेते हैं, ब्रेक सूचक पाइप का व्यास कितना होता है। जो ब्रेक इंडिकेटर लगा होता है LHB coaches में, ब्रेक इंडिकेटर आपने देखा होगा, ब्रेक लगने के दौरान रेड हो जाता है, ब्रेक रिलीज होने के दौरान वो ग्रीन हो जाता है। तो ब्रेक इंडिकेटर का जो पाइप होता है उसका व्यास यानी कि उसका डायमीटर कितना होता है। सवाल नंबर ये हमारा 9 है और इसका राइट आंसर है ख यानी 10 एम एम। मैं फिर आप लोगों से कहूंगा कि आप लोगों में से कितने लोगों को कितना आंसर पता है कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है, ताकि मैं भी देख सकूं कितने लोगों को कितना आता है। सवाल नंबर 10 ले लेते हैं। अगला सवाल, जब ब्रेक सूचक लाल दिखता है तो ब्रेक होगा, क्या होगा? यानी जब ब्रेक इंडिकेटर में अगर आपको रेड कलर का आपको दिखाई देता है तो उस स्थिति में ब्रेक की पोजीशन क्या होगी? क्या ब्रेक रिलीज होगा, क्या ब्रेक अप्लाइड होगा, या फिर संकेतक खराब है यानी कि जो आपका ब्रेक इंडिकेटर वो खराब है, या इनमें से कोई नहीं। कौन सा आंसर इसका सही है? तो देखिए इसका आंसर है ख यानी अप्लाइड। यानी जब भी आपको ब्रेक इंडिकेटर में रेड कलर का इंडिकेटर दिखाई देगा इसका मतलब ये हुआ है कि उस बॉगी में, उस कोच में जो ब्रेक है वो अप्लाई है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान से इस चीज को समझिएगा। सवाल नंबर 11, जब ब्रेक सूचक हरा दिखाई देता है तो क्या होता है? सिंपल सी बात है, जब हरा दिखाई होगा तो रिलीज होगा। इसका राइट आंसर है क, यानी कि जब भी ब्रेक इंडिकेटर ग्रीन कलर का होगा तो इसका मतलब हुआ कि वो बॉगी या फिर वो कोच रिलीज है, उसका ब्रेक रिलीज है, ठीक है। सवाल number 12, brake accelerator, brake accelerator क्या करता है? सवाल नंबर 12 बहुत इंपॉर्टेंट है, ब्रेक एक्सीलेटर के बारे में बहुत से लोगों को नहीं पता है। तो यहाँ पे भी इसके चार ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, ब्रेक एक्चुएटिंग डिवाइस, आपातकालीन ब्रेक एप्लीकेशन डिवाइस, ख ग दोनों, क एवं ख और घ कोई नहीं। तो ब्रेक एक्सीलेटर का जो राइट आंसर है वो ख है, आपातकालीन ब्रेक एप्लीकेशन डिवाइस। सवाल नंबर 12 था। सवाल नंबर 13, ब्रेक एक्सीलेटर की मुख्य एप्लीकेशन क्या है? सवाल नंबर 13 जो है हमारा, ब्रेक एक्सीलेटर की मुख्य एप्लीकेशन क्या है? इसके चार ऑप्शन है, रेक के प्रत्येक डिब्बे में आपातकालीन ब्रेक लगाना, रेक के प्रत्येक डिब्बे में आंशिक ब्रेक लगाना, रेल के प्रत्येक डिब्बे में बराबर ब्रेक लगाना, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा क, यानी कि रेक के प्रत्येक डिब्बे में आपातकालीन ब्रेक लगाना। सवाल नंबर 13, ये ब्रेक एक्सीलेटर काफी इंपॉर्टेंट चीज है, इसके ऊपर डिटेल में वीडियो बनाएंगे, इसलिए चैनल सब्सक्राइब कर लेना। सवाल नंबर 14 देख लेते हैं, ब्रेक एक्सीलेटर के दौरान सक्रिय हो जाता है, क्या सक्रिय हो जाता है? यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिखेगा, प्रत्येक सर्विस एप्लीकेशन, आपातकालीन ब्रेक एप्लीकेशन, दोनों क एवं ख, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ख, आपातकालीन ब्रेक एप्लीकेशन। ब्रेक एक्सीलेटर जैसे ही एक्टिवेट होता है तो इसके दौरान आपातकालीन ब्रेक एप्लीकेशन हो जाता है। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और आप देख सकते हैं कि ब्रेक एप्लीकेशन से जुड़ा हुआ बहुत सारा सवाल है, तो आप इसको समझ सकते हैं कि ये ब्रेक एक्सीलेटर जो है कितना इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए आप बहुत ध्यान से इस चीज़ को समझ लीजिए। अगला सवाल, सवाल नंबर 15, ब्रेक एक्सीलेटर को सक्रिय करने के लिए दबाव की न्यूनतम दर आवश्यक है, मतलब कितने न्यूनतम दर पे दबाव, एयर प्रेशर के कितने न्यूनतम दर पर ये एप्लीकेशन जो ब्रेक एक्सीलेटर है वो सक्रिय हो जाता है। और यहाँ पे इसका राइट आंसर है तीन सेकंड में पांच से तीन पॉइंट दो किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर जब यहाँ पे ड्रॉप होता है तब जाके ब्रेक एक्सीलेटर सक्रिय होता है। अगला सवाल, सवाल नंबर सोलह, ब्रेक एक्सीलेटर रिसाव करना बंद कर देता है जब बीपी प्रेशर पहुंचता है। यानी देखिए जब प्रेशर डाउन होता है तो ब्रेक एक्सीलेटर एक्टिवेट हो जाता है और बीपी के पूरे प्रेशर को ड्रॉप कर देता है, लेकिन बीपी का प्रेशर कितना पहुंचता है तो वापस ब्रेक एक्सीलेटर काम करना बंद कर देता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ग, टू पॉइंट फाइव से वन पॉइंट फाइव किलोग्राम यहाँ पे वर्ग सेंटीमीटर स्क्वायर यहाँ पे जब पहुंचता है तब यहाँ पे ब्रेक एक्सीलेटर अपना रिसाव करना यानी लीकेज पैदा करना, बीपी के अंदर लीकेज पैदा करना बंद कर देता है। अगला सवाल, सवाल नंबर सत्रह, ब्रेक एक्सीलेटर किस चीज से जुड़ा हुआ है? यानी ब्रेक एक्सीलेटर जो कोच के अंदर लगा होता है एफपी से जुड़ा रहता है, बीपी से जुड़ा रहता है, बीसी से जुड़ा रहता है या फिर इन दोनों से जुड़ा रहता है। और इसका राइट आंसर है ख, बीपी पाइप। देखिए सिंपल सी बात है, अगर ब्रेक एक्सीलेटर लीकेज पैदा करके गाड़ी के अंदर ब्रेक लगाता है तो सिंपल सी बात है ये बीपी पाइपलाइन के साथ ही जुड़ा होगा, क्योंकि बीपी ड्रॉप होगा तभी गाड़ी में ब्रेक लगेगा। तो ब्रेक एक्सीलेटर किससे जुड़ा होता है? बीपी पाइपलाइन के साथ जुड़ा होता है। सवाल नंबर अठारह, कितने प्रेशर टैंक जनरेटर कार पर प्रदान किए जाते हैं? यानी जो जनरेटर कार होता है, जो LHB रेक में आप आगे और पीछे देखते हैं तो उसमें कितने प्रेशर टैंक वहां पे लगे होते हैं? और इसका राइट आंसर है ग, यानी कि चार, चार यहाँ पे प्रेशर टैंक लगे होते हैं। सवाल नंबर उन्नीस, यहाँ पे पार्किंग ब्रेक के लिए प्रदान की गई प्रेशर टैंक की क्षमता कितनी होती है? देखिए ये सारे सवाल जवाब LHB से जुड़े हुए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप ध्यान से वीडियो को देखिएगा और इस चीज को आप समझ लीजिए कि अगर अगर आप कोई एग्जाम में C&W के किसी भी डिपार्टमेंटल एग्जाम में, जेई के एग्जाम में आप आते हैं तो उनमें से लगभग ये सारे सवाल आने बिल्कुल तय हैं, क्योंकि ये ब्रेकिंग सिस्टम से जुड़े हुए LHB के काफी इंपॉर्टेंट सवाल जवाब है। सवाल नंबर उन्नीस, पार्किंग ब्रेक के लिए प्रदान की गई प्रेशर टैंक की क्षमता क्या है? और इसका राइट आंसर है ग, यानी कि छह लीटर। अगला सवाल देख लेते हैं, हैंड ब्रेक के लिए प्रदान की गई केबल का नाम क्या है? यानी जो हैंड ब्रेक के लिए केबल जाता है, जब ऊपर हम हैंड ब्रेक लगाते हैं तो वो केबल के थ्रू नीचे कैलिपर से जुड़ा होता है, तो वो केबल का नाम क्या है? हैंड ब्रेक के लिए प्रदान की गई केबल का नाम क्या है? और इसका चार ऑप्शन यहाँ पे दिए, इसका राइट आंसर है ख, फ्लेक्सिबल केबल, इसको हम फ्लेक्सिबल केबल कहते हैं। सवाल नंबर इक्कीस, जनरेटर कार पे प्रदान की जाने वाली फ्लेक्सिबल केबल कितनी होती है? यानी जनरेटर कार में हैंड ब्रेक का जो सिस्टम दिया गया है उसमें कितने फ्लेक्सिबल केबल का इस्तेमाल किया जाता है? अगर आप लोगों को पता है तो यहाँ पे कमेंट करके जरूर बताना। और इसका राइट आंसर है ख, यानी दो केबल, दो केबल का इस्तेमाल किया जाता है। सवाल नंबर बाईस देख लेते हैं, फ्लेक्सिबल केबल सीधा जुड़ा होता है किस चीज से?
जो फ्लेक्सिबल केबल होता है जो इमरजेंसी ब्रेक के लिए होता है, सॉरी इमरजेंसी नहीं, हैंड ब्रेक के लिए होता है, वो सीधा किससे जुड़ा होता है? क्या ब्रेक कैलिपर से, ब्रेक सिलेंडर से, दोनों से, या इनमें से कोई नहीं? और इसका राइट आंसर है ख, ब्रेक सिलेंडर से। सीधा ये ब्रेक सिलेंडर से जुड़ा रहता है और यहाँ पे ये ब्रेक लगा देता है। सवाल नंबर 22 का राइट आंसर है ख। सवाल नंबर 23, एएसडी का पूरा नाम क्या है? सवाल नंबर 23, एएसडी का पूरा नाम क्या है? और इसका राइट आंसर है ख, एंटी स्लिप डिवाइस, यानी कि एंटी स्लिप डिवाइस। ठीक है, सवाल नंबर 24, यहाँ पे एंटी स्किड प्रणाली का उद्देश्य क्या है? एंटी स्लिप डिवाइस का उद्देश्य क्या है? पहियों को स्किड से बचाना, सभी एक्सल पर समान गति बनाए रखने के लिए, दोनों और इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर हमारा ये 24 है ना, और इसका राइट आंसर क, पहियों को स्किड होने से बचाना या पहियों को स्लिप होने से बचाना, ठीक है, घसीटे जाने से बचाना। सवाल नंबर 25, डंप वाल का उद्देश्य क्या है? देखिए सारे सवाल जवाब ब्रेकिंग सिस्टम से जुड़े हैं और ये सारे LHB से जुड़े हुए हैं, तो काफी इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल नंबर 25, डंप वाल का उद्देश्य क्या है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, सभी एक्सल पर लगभग समान गति बनाए रखना, पहियों को स्किड से बचाना, दोनों क और ख और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ग, दोनों क और ख, यानी डंप वाल का उद्देश्य सभी एक्सल पर लगभग एक समान गति को बनाए रखना और पहियों को स्किड होने से बचाना, यानी कि पहियों को फिसलने से बचाना। तो ये 25 नंबर सवाल था। अगला सवाल देखते हैं, सवाल नंबर 26, डंप वाल की एप्लीकेशन क्या है? केवल ब्रेक लगाना, यानी डंप वाल करता क्या है? केवल डी ब्रेकिंग करना, दोनों ब्रेक लगाना और डी ब्रेकिंग करना, इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 26 बहुत ध्यान से देखिएगा। तो देखिए डंप ऑयल की एप्लीकेशन है केवल ब्रेक लगाना, केवल डी ब्रेकिंग करना, दोनों ब्रेक लगाना और डी ब्रेकिंग करना। तो इसका राइट आंसर होगा ग, दोनों ब्रेक लगाना और डी ब्रेकिंग करना। सवाल नंबर 27, डंप ऑयल को ऑपरेट करने के लिए कितने वोल्ट बिजली की आवश्यकता होती है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। डंप ऑयल को ऑपरेट करने के लिए कितने वोल्ट बिजली की आवश्यकता होती है? 110 वोल्ट एसी, 110 वोल्ट डीसी, 24 वोल्ट डीसी या 230 वोल्ट डीसी। और इसका राइट आंसर है ख, 110 वोल्ट डीसी। सवाल नंबर 28, एंटी स्किड प्रणाली क्या है? सवाल नंबर 28, एंटी स्किड प्रणाली क्या है? इलेक्ट्रॉनिक है, न्यूमेटिक है, इलेक्ट्रॉनिक न्यूमेटिक है, दोनों क और ख दोनों है। तो इसका राइट आंसर है घ, क और ख दोनों, यानी कि ये इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली भी है और न्यूमेटिक भी है, दोनों चीजों का इस्तेमाल इसमें किया गया है। सवाल नंबर 29, स्पीड सेंसर का उद्देश्य क्या है? सवाल नंबर 29, स्पीड सेंसर का उद्देश्य क्या है? प्रत्येक एक्सल के चक्करों की गणना करने का, प्रत्येक एक्सल की समान गति बनाए रखने के लिए, क और ख दोनों और इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 29 काफी इंपॉर्टेंट है। स्पीड सेंसर क्यों लगाया जाता है? सिंपल से इस सवाल का मतलब यही हुआ, स्पीड सेंसर का उद्देश्य क्या है का मतलब हुआ स्पीड सेंसर क्यों लगाया जाता है। तो स्पीड सेंसर लगाया जाता है प्रत्येक एक्सल के चक्करों की गणना करने के लिए, यानी कि हर एक्सल के जो चलने की जो स्पीड है उसको उसकी गणना करने के लिए, उसकी काउंटिंग करने के लिए स्पीड सेंसर का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क, प्रत्येक एक्सल के चक्रों की गणना करने के लिए। आखिरी सवाल ले लेते हैं, सवाल नंबर तीस। आज के इस वीडियो का आखिरी सवाल है, पूरे ये इस यूट्यूब चैनल का या मेरा आखिरी सवाल नहीं, आज के वीडियो का आखिरी सवाल है। अगले इस वीडियो में फिर जो कि कल और परसों आपको मिल जाएगी, आगे के सवाल हम लेंगे। सवाल नंबर तीस, सेंसर और फोनिक व्हील के बीच एयर गैप की सीमा क्या होती है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये, आप तो बिल्कुल इस सवाल को रट लेना। सेंसर और फोनिक व्हील के बीच की एयर गैप कितनी होती है, सीमा कितनी होती है? और इसका राइट आंसर है ग, 0.9 से 1.5, 1.4 mm। तो ये आज का सवाल जवाब खत्म हुआ और ऐसे बहुत सारे सवाल जवाब आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे जो मैं आने वाले समय में आपको देने वाला हूँ। इसलिए अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, बेल आइकन बटन दबा देना ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एक चीज और बता दूं, ऐसे बहुत सारे सवाल जवाब के ऊपर मैंने और वीडियो बना रखे हैं और आपको अभी स्क्रीन पे एंड स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप क्लिक करके जा सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लीजिए, वहां भी मैं लिंक दे दूंगा, आप सारे वीडियोस वहां से देख सकते हैं। ठीक है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।